अस्सलाम वालेकुम and welcome to my channel YummyFood with SaNa। आज मैं आपके साथ एक बहुत ही मज़ेदार स्ट्रीट स्टाइल स्नैक्स की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। हम बनाने जा रहे हैं Bread Pakora और उसके साथ ही खाने वाली जो चटनी उन लोग सर्व करते हैं, जैसे ही बिल्कुल स्ट्रीट पे मिलती है वैसी ही चटनी की रेसिपी भी मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो चलिए देखते हैं इसकी रेसिपी। बट रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी रेसिपी। तो सबसे पहले हम इसकी stuffing तैयार कर लेंगे। तो यहाँ मैंने कढ़ाई में चार टेबलस्पून oil गरम करने के लिए रख दिया है। जैसे तेल गरम होगा वैसे ही मैं इसमें ऐड करूँगी ज़ीरा। तो यहाँ वन टीस्पून मैं इसमें ज़ीरा ऐड कर रही हूँ। वन टीस्पून ही हम इसमें ऐड करेंगे सरसों यानी कि mustard सीड। और यहाँ दस से बारह मैंने लिए कड़ी पत्ते, इसे हम डाल देंगे। तड़के को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जैसे तड़का हमारा अच्छे से फ्राई हो जाएगा वैसे ही हम इसमें ऐड करेंगे लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट। तो यहाँ मैंने चार से पाँच हरी मिर्चें ली थी और मैंने दस से बारह लहसुन की कलियाँ ली थी जिसे पीस के ऐसे पेस्ट बना लिया है, वो मैं इसमें दो टेबलस्पून ऐड कर लूँगी। लहसुन और हरी मिर्ची के पेस्ट को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे लगभग एक मिनट के लिए या फिर तब तक जब तक कि इसकी कच्ची स्मेल ख़त्म नहीं हो जाती और इसमें से अच्छी खुशबू नहीं आने लग जाती, तब तक हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो जब लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट हमारा अच्छे तरीके से फ्राई हो जाएगा तब हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी। तो यहाँ मैं हाफ़ टी स्पून के करीब इसमें हल्दी ऐड कर रही हूँ। साथ ही में मैं इसमें हाफ़ टी स्पून Garam Masala पाउडर डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहे तो डालें वरना अवॉइड भी कर सकते हैं। इन दोनों चीज़ों को डालने के बाद मैं इसे बस आधे मिनट के लिए फ्राई कर लूँगी ताकि इसकी जो कच्ची स्मेल है वो ख़त्म हो जाए। तो ये देखिए ये अच्छे तरीके से फ्राई हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक, स्वाद अनुसार आप डालिएगा। नमक डालने के बाद मैं इसे अच्छे से मिला लूँगी। फिर हम इसमें ऐड करेंगे आलू। तो यहाँ मैंने छः आलू लिए थे मीडियम साइज़ के, जिसे मैंने उबाल लिया था और इसे ऐसे मैश कर लिया है, वो हम इसमें डाल देंगे। तो आलूओं को आपको अच्छे से मैश करना है, उसके बड़े बड़े पीस बिल्कुल भी नहीं रखने हैं। एकदम स्मूथ stuffing हमें इसकी तैयार करनी है। स्मूथ stuffing ही बहुत अच्छी लगती है, अगर उसमें आपके बड़े बड़े पीसेस रहेंगे वो मुंह में आते हैं तो वो अच्छे नहीं लगते हैं। तो यहाँ मसाले के साथ हम आलू को अच्छे तरीके से मिला लेंगे ताकि सारे मसाले आलू पे अच्छे तरीके से कोट हो जाए। तो ये देखिए आलू को हमने मसाले के साथ अच्छे तरीके से मिला लिया है। बहुत ही अच्छी स्मूथ इसकी stuffing तैयार हो गई है। बिल्कुल इसी तरीके से आपको इसे प्रिपेयर करना है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी नींबू का रस। तो यहाँ मैंने आधा नींबू लिया है, इसमें मैं इसका रस डाल दूँगी। लगभग एक टेबलस्पून के करीब आपको इसमें डालना है। नींबू का रस डालने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हरा धनिया आप ज़्यादा क्वान्टिटी में डालिएगा क्योंकि उसका इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। बस ये दोनों चीज़ें डालने के बाद मैं इसे अच्छे से मिला लूँगी। गैस के फ्लेम को हमने स्लो पे ही रखा है। स्लो पे बस मैं इसे एक मिनट के लिए पका लूँगी और ये जो भी हमने चीज़ें इसमें डाली है ताकि वो अच्छे तरीके से इसमें मिल जाए तो हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। तो बस ब्रेड पकौड़े की stuffing हमारी हो गई है रेडी। गैस के फ्लेम को हम कर देंगे बंद। इसे मैं एक बोल में निकाल के अच्छे से ठंडा कर लूँगी।
बैटर बनाने के लिए यहाँ मैंने दो कप बेसन लिया है। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ मैंने लिए अजवाइन लगभग हाफ़ टी स्पून के करीब। इसे मैं अच्छे से क्रश करके इसमें ऐड कर दूँगी। साथ ही में मैं इसमें ऐड करूँगी क्वार्टर टी स्पून हल्दी। स्वाद अनुसार हम इसमें डालेंगे नमक। और यहाँ पे मैं बस एक चुटकी इसमें ऐड करूँगी बेकिंग सोडा, यानी कि खाने का सोडा। अब मैं इसमें थोड़ी सी बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर रही हूँ। अब हम इसमें थोड़े थोड़े पानी का इस्तेमाल करके इसका एक स्मूथ सा बैटर तैयार कर लेंगे। तो पहले मैं यहाँ थोड़ा ही पानी डाल के पहले इसे अच्छे से मिला लूँगी ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे। फिर हम इसमें और पानी डाल के इसका एक स्मूथ सा बैटर तैयार कर लेंगे। तो बैटर आपको ज़्यादा गाढ़ा नहीं बनाने का है, मीडियम कंसिस्टेंसी का बैटर ही आपको प्रिपेयर करना है। तो ये देखिए, जब इस तरीके से एक स्मूथ सा इसका बैटर तैयार हो जाएगा तब मैं इसमें और पानी ऐड करूँगी। तो यहाँ मैं इसमें और थोड़ा पानी ऐड करी हूँ। पानी डालने के बाद मैं इसे अच्छे तरीके से मिला लूँगी। जब ये अच्छे तरीके से मिल जाएगा तब हम इसे लगभग एक से दो मिनट के लिए अच्छे से फेंट लेंगे ताकि ये बैटर जो है अच्छे से लाइट और फ्लफ़ी हो जाए। तो ये देखिए, बैटर को मैंने अच्छे से एक से दो मिनट के लिए फेंट लिया है। ये लाइट और फ्लफ़ी हो गया है। ऐसा करने से जो कोटिंग है वो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनती है। तो बस हमारा बैटर हो गया है रेडी। इसे मैं रख दूँगी साइड में। लगभग पंद्रह से बीस मिनट के लिए हम इसे रेस्ट करने देंगे। फिर हम इसे फ्राई करने के लिए यूज़ करेंगे। तो यहाँ मैंने दो ब्रेड के स्लाइसेस लिए, उसके मैंने किनारों को थोड़ा सा ट्रिम कर लिया है, यानी कि काट लिया है। अब हम इसमें जो हमने stuffing तैयार की थी वो लगाएंगे। तो यहाँ मैं एक स्पून भर के इसमें अच्छे से stuffing इस पर रख रही हूँ और इसे हम अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। अच्छी क्वांटिटी में आप इसमें stuffing भरिएगा। तो यहाँ देखिए मैं अच्छे से इसे फैला दूँगी। तो बस हमारी stuffing अच्छे से ब्रेड पर लग गई है। अब दूसरे ब्रेड के स्लाइस को मैं इसके ऊपर रख के हाथों से हम इसे अच्छे से दबा देंगे, जेंटली प्रेस करेंगे ताकि ये आपस में अच्छे से स्टिक हो जाए। तो stuffing इसमें हमने कर दी है। अब हम इसे कट करेंगे। तो एक शार्प नाइफ़ लीजिएगा और उसकी मदद से हम इसके ट्रायंगल्स इस तरीके से कट कर लेंगे। तो बस हमारे ब्रेड पकोड़े ऐसे बन के रेडी हो गए हैं। stuffing हमने कर दी है। बस अब हम इसे बैटर में डिप करेंगे और फ्राई करेंगे। तो यहाँ मैंने एक कढ़ाई में तेल गरम करने के लिए रख दिया है। साथ ही में जो हमने बैटर प्रिपेयर किया था वो भी मैंने यहाँ रख लिया है। अब जो हमने ब्रेड पकोड़े की stuffing की थी वो हम इसे लेंगे और इसमें अच्छे तरीके से बैटर में ऐसे डिप करके एक्सेस हम ऐसे रिमूव करके इसे गरम तेल में डाल देंगे। गैस के फ्लेम को आपको मीडियम पे रखना है। इसी तरीके से मैं दूसरा इसमें भी डाल दूँगी। तो एक बारी में जितनी आपकी कढ़ाई में आ सके आप उतना ही डालिएगा, इसे ओवर क्राउड नहीं कीजिएगा। जब ये एक तरफ से अच्छे से हो जाएगा लगभग आधे मिनट के बाद हम इसे टर्न कर देंगे और इसे दूसरे तरफ से भी पका लेंगे तब तक जब तक कि इस पर अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर नहीं आ जाता। मीडियम फ्लेम पे ही हम इसे अच्छे से फ्राई होने देंगे। तो ये देखिए हमारे ब्रेड पकोड़े पे अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। बिल्कुल इसी तरीके से हमें इसे फ्राई करना है। तो बस ये रेडी हो गया है, इसे मैं निकाल लूँगी। एक्सेस oil को हम अच्छे से ड्रेन आउट कर लेंगे और बिल्कुल इसी तरीके से हम हमारे बाकी के बचे हुए ब्रेड पकोड़े भी फ्राई करके ले लेंगे।
अब यहाँ जो तेल है उस तेल में मैं थोड़ा सा जो हमने बैटर प्रिपेयर किया था उसे ऐसे हाथों की मदद से या स्पून की मदद से हम इस तरीके से तेल में डालेंगे, गरम तेल में, और हम इसके ये चूरा तैयार कर लेंगे। तो ये चूरा जो हम तैयार कर रहे हैं बेसन का, इसे हम चटनी में इस्तेमाल करेंगे। इसे मैं अच्छे से फ्राई कर लूँगी तब तक जब तक कि इस पर अच्छा गोल्डन कलर नहीं आ जाता। जब ये अच्छे से फ्राई हो जाएगा तब हम इसे निकाल लेंगे और फिर हम इसका इस्तेमाल करेंगे चटनी बनाने के लिए। तो अब हम ब्रेड पकौड़े की चटनी तैयार कर लेंगे। तो यहाँ मैंने एक ब्लेंडिंग जार ले लिया, इसमें मैं आधे कप के करीब पुदीने के पत्ते ऐड करूँगी। आधे कप से थोड़ा कम हम इसमें डालेंगे हरे धनिए के पत्ते। दो मैंने यहाँ पे हरी मिर्चें लिए, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जितनी तेज़ आपको पसंद है उतनी डालिएगा। साथ में मैं इसमें ऐड करूँगी यहाँ पे छः से सात लहसुन की करिया, वन टीस्पून मैं इसमें ऐड करूँगी ज़ीरा, और ये जो हमने बेसन का चूरा तैयार किया था वो हम इसमें डाल देंगे। ये डालने से चटनी बहुत ही अच्छी बनती है और बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, ट्राई कीजिएगा। अब मैं इसमें डालूंगी स्वाद अनुसार नमक। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद मैं इसे अच्छे से पीस के इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लूँगी, यानी कि हम इसकी एक स्मूथ सी चटनी तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा मज़ेदार स्ट्रीट स्टाइल Bread pakora हो गया है रेडी। जैसे कि आपने देखा इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान था, बहुत ही सिंपल इसकी रेसिपी थी। ये देखिए मैं अभी आपको इसका एक पीस उठा के दिखाती हूँ, कितने अच्छे तरीके से पका है, कोटिंग भी इस पर कितने अच्छे तरीके से हुई है, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बना है। और साथ ही में हमने इसके ये जो हरी चटनी तैयार की ये भी बहुत ही मज़े की लगती है। ब्रेड पकोड़े को आप इस चटनी के साथ इंजॉय कीजिएगा, बहुत ही अच्छा लगता है ये खाने में। तो अगर आपको मेरे ये ब्रेड पकोड़े की रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे channel YummY food with SaNa को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।